तत्रापि दुर्लभं मन्ये वैकुंठ पुरदर्शी। ये मनुष्य जीवन दुर्लभ है, ये मिलता नहीं। चौरासी लाख जोनि भ्रमण करते करते ना जाने कैसे ऐसे मानव जीवन मिल जाता है। मानव जीवन मिलने से भी होता नहीं है। मानव जीवन मिल गया, लेकिन पशु पक्षी जैसे जीवन व्यतीत करना, खाना पीना, आहार, निद्रा, संभोग आदि, बस इसी के लिए ही जीवन व्यतीत करना है, जीना है। ऐसे भावना लेकर जो मनुष्य जीवन व्यतीत करते हैं वो पशु से भी अधम है। एक फिगर शरीर जो है, शरीर का ही थोड़ा भेद है, लेकिन है एक ही। जैसे कुम्हार घड़ा बनाते हैं, कुछ कुत्ता बनाते हैं मिट्टी से, बिल्ली बनाते हैं, मनुष्य बनाते हैं, हैं, स्त्री बनाते हैं मिट्टी से बनाता है ना, नानपुर पुतला, कुत्ता बनाया, बिल्ली बनाया, चूहा बनाया, मनुष्य भी बनाया। तो ऐसा ही इस शरीर का भेद है। ये पंच तत्व जो है, अग्नि, जल, आकाश, वायु, पृथ्वी, है, इस पांच तत्व से बना शरीर। एक अमीबा से लेकर और जितना दृश्यमान जितना पदार्थ है एवं जितना जीव चैतन्य सत्ता है, सभी पंच तत्व से बना हुआ है। बस भेद सिर्फ पंच तत्व का फिगर का भेद है, बनावटी का भे, भेद है, लेकिन तत्व एक ही है। वही चतुर्विंशति तत्व, एक तत्व भी ज्यादा नहीं है, सभी चतुर्विंशति तत्व का भेद है। हम्म। लेकिन थोड़ा है चैतन्य सत्ता का विकास के थोड़ा तारतम्य है। जो विकास है, चेतन सत्ता का जो विकास है, जैसे एक बीज है, बीज होने से तो होगा नहीं, बीज बड़ा होता है, वृक्ष होता है, तो वृक्ष होने से ही होता नहीं है, उसमें फूल आता है, फूल आने से ही होता नहीं है, उसमें फल होता है, तब जाके पूर्णता। है, बीज लगा दिया, बो दिया, बीज हो गया, पौधा आ गया, पौधा होने से ही तो पूर्णता नहीं है। हमने बीज वपन किया ना, लेकिन उसमें एक पौधा ही आया है। पौधा तो ही नष्ट हो सकता है, कोई कीमत का नहीं है। पौधा होने से ही होगा ना, ठीक है, अच्छा है, बीज से तो पौधा हो गया, फिर पौधा बड़ा होकर के थोड़ा वृक्ष बन गया, शाखा प्रशाखा विस्तार करके बड़ा हो गया, तो उसमें भी हमारा कोई लाभ नहीं जब तक फल नहीं फलता है, है? फिर उसमें फूल आ गया, अच्छा है, सुंदर है, फूल होने से भी हमारा लाभ क्या है जब तक फल नहीं आता है, है? फल आने से भी लाभ क्या है जब तक वो पकता नहीं है। मान लो पक्षी खा करके ठोकर मार के गिरा दिया सब, या मान लो ऐसा कोई वायरस लग गया कि फसल ही वही पेड़ में ही सड़ गया, ऐसे भी होता है ना।
तो ऐसे ही मनुष्य जीवन मिलने से क्या होता है? मिलने से ही होगा नहीं तो। ये चैतन्य सत्ता का जो विकास है ये बीज रूप में हमारे अंदर निहित है। एक अमीबा के अंदर चैतन्य सत्ता का जितना शक्ति है वो हम में पूर्ण रूप में एक ही है। सिर्फ तारतम्य है विकास की तारतम्य, उसमें विकास नहीं है। चैतन्य सत्ता का चतुर्विध प्रकाश है, आवरित चेतन, संकुचित चेतन, मुकुलित चेतन, विकसित चेतन। आवरित चेतन जैसे वृक्ष लता आदि, ये आवरित चेतन, चेतन है लेकिन इसका विकास नहीं, ये बोल नहीं सकता है, चल नहीं सकता है। जैसे मनुष्य अचेत होकर रहता है, चेतन सत्ता निष्क्रिय होकर रहता है, ऐसे ही वृक्षलता। फिर और थोड़ा विकास होता है चैतन्य सत्ता का, संकुचित चेतन, कीड़ा मकोड़ा आदि, थोड़ा सा विकास हुआ है, चलता है, फिरता है, है खाता है, है, है ना। फिर चैतन्य सत्ता का फिर और थोड़ा विकास हो गया, उसको कहते हैं मुकुलित चेतन। जैसा मान लो गाय, भैंस, बंदर, हाथी, घोड़ा आदि, और थोड़ा विकास हो गया, और थोड़ा अब ये चलता है, बोलते कुछ बुद्धि भी है, हाथी घोड़ा पहचानता है, बोलने का कोशिश करता है। बंदर तो जैसे मनुष्य का जैसी बुद्धि है, दिमाग है, देखो ना, नल रहता है वहाँ, नल खोल करके पानी पी के चला जाता है, कैसे खोला जाता है, दरवाजा खोल करके भीतर घुस जाता है। <laughs> हैं, तो इसको कहते हैं मुकुलित चेतन, मुकुल और थोड़ा बड़ा हो गया है भीतर, उसके सब जीव के भीतर ही है। फिर और थोड़ा विकास हो गया, मनुष्य जीवन प्राप्त हो गया, खिल गया एक फूल खिल गया, विकसित चेतन। तो विकसित चेतन होने से क्या होता है? ये विकास अगर भगवान का अनुभव अनुभूति नहीं होती है, है? उनका स्वरूप का बोध नहीं होता है, तो ये विकास से क्या होता है? इसके ऊपर है एक पूर्ण विकास। आवृत चेतन, संकुचित चेतन, मुकुलित चेतन, विकसित चेतन, उसके ऊपर है पूर्ण विकसित चेतन। वह है जब उसका जड़ चेतन ग्रंथि खुल जाता है, चैतन्य सत्ता जब भगवत साक्षात्कार साक्षात्कार करते हैं, अपना आत्म अनुभव होता है जो मैं कौन हूँ, मैं भगवान को, भगवान मेरे हैं, मैं शरीर नहीं, शरीर संबंधी वस्तु मेरा नहीं, मैं तो अलग हूँ। अनंत काल मैं शरीर में फंस करके, शरीर धर्मी बन करके चौरासी लाख जन्म में नाना प्रकार शरीर परिवर्तन करते करते मैं भ्रमण कर रहा था। लेकिन आज महत पुरुष की कृपा से, महत सान्निध्य से आज हमारे ये ज्ञान हो गया। जान जाता है जब ये, ये होता है पूर्ण विकसित चेतन, तब जाके पूर्णता। अभी भी पूर्णता नहीं, अभी भी ये अगर मान लो भजन नहीं करता है, भगवत अनुष्ठान नहीं करता है, भगवत प्राप्ति के लिए कोई चेष्टा नहीं है, आत्म अनुभव जागृति के लिए कोई इच्छा नहीं, तो फिर मर करके फिर वो वही ढक जाता है, फिर वो चेतन सत्ता फिर ढक करके फिर ना जाने कौन सा जोनी में ले जाएगा। कीड़ा मकोड़ा भी हो सकता है, पशु पक्षी कोई भी जोनी में प्राप्त कर सकता है। जैसे तुम्हारा कर्म, कर्म अनुसार तुमको ऐसे ही फिर जन्म मिलेगा। ऐसा गारंटी नहीं है तुमको मनुष्य जीवन मिलेगा। हम्म
ये पूर्ण विकसित चेतन में आने के बाद भी।
ना पूर्ण विकसित चेतन है, है? पूर्ण विकसित चेतन माने जहां जाके ये जड़ चेतन ग्रंथि, जड़ है शरीर, चेतन है आत्मा, दोनों अलग पदार्थ है। चेतन है जैसे इलेक्ट्रिसिटी है, है ना, और जड़ है तुम्हारा मान लो ये जो बिजली बा ये पंखा, ये तो जड़ है, है? चेतन है मान लो इलेक्ट्रिसिटी, तो इलेक्ट्रिसिटी जा करके जब उसमें चार्ज होता है तब सक्रिय हो जाता है, पंखा घूम रहा है। पंखा स्वयं नहीं घूम रहा है, बिजली है इसलिए पंखा घूम रहा है। हम कैसे जानते हैं? क्रिया देख करके जानते हैं बिजली है। जब पंखा बंद हो जाता है तो हम क्या जानते हैं? नहीं, बिजली है नहीं। बिजली को देखा नहीं जाता है, क्रिया के द्वारा पहचान होता है, है? और वो जो बाहरी जो पंखा है वो देखने में आता है। रूप द्वारा पहचान यह है प्रकृति, और क्रिया के द्वारा पहचाना यह है पुरुष। शरीर जिंदा है, कैसे जानते हैं ना? चल रहा है, चलमान है, तो जानते हैं इसके अंदर ये जिंदा है। हम जानते नहीं है आत्मा कहाँ है, कैसे है, किस स्थिति से है। तब चलमान है, चल रहे हैं, बोल रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं। जब मर जाता है तो पल्स बीट, हार्ट बीट सब समाप्त हो। तो जब निष्क्रिय हो जाता है तो जानते हैं ये मर गया। कैसे जानते हैं? उसके निष्क्रियता देख करके, तो क्रिया के द्वारा पहचान आत्मा और रूप के द्वारा नाम रूपात्मक जो जगत है, इसका एक नाम है, रूप है। नाम है तो उसका रूप है, रूप है तो उसका नाम है। अवश्य कोई भी वस्तु जब देखने में आता है तो उसका नाम जरूर है। कुछ देखने में नहीं आता है तो कहते हैं आकाश, सब खंबा है, ये मोबाइल है, ये हारमोनियम रूप है ना, पंखा है, ये मोबाइल है, ये थैला है, घड़ी है, सब नाम रूपात्मक। नाम है तो रूप है, रूप है तो नाम है। यह है प्रकृति। प्रकृष्ट रूप में एक आकृति विशिष्ट जो उसको कहते हैं प्रकृति। भूमि अप अनल वायु खंग मनोबुद्धि रेवच अहंकारं इत्यंग में भिन्न प्रकृति अष्टधा। प्रकृति किसको कहते हैं? हम आ गए हैं, <laughs> जा रहे थे कहा, इसको प्रश्न से आ गए हैं। प्रकृति किसको कहते हैं? कोई कहे तो प्रकृति किसको कहते हैं? बोलते भूमि अप अनल वायु खंग मनोबुद्धि रेवच अहंकारं इत्यंग में भिन्न प्रकृति अष्टधा। ये अष्टधा रूप में विभाजित जो है इसको प्रकृति कहा जाता है। अग्नि, जल, आकाश, वायु, पृथ्वी, मनोबुद्धि, अहंकार, यह है अष्टधा प्रकृति। ये प्रकृति से, ये प्रकृति है जड़ रूपा प्रकृति, निष्क्रिय, इसको कुछ कर नहीं सकता है। लेकिन भगवान वो चेतन सत्ता को इसमें अनुप्रविष्ट होकर के इसको प्रकाशित कर दिया, सक्रिय हो गया। पंखा चल रहा है, अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहता है तो पंखा चलेगा नहीं, और पंखा रहेगा नहीं तो इलेक्ट्रिसिटी से भी कोई काम नहीं आएगा, वो निष्क्रिय है, है? कुछ कर नहीं सकता है। बिजली जलेगी नहीं अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो, और पंखा नहीं है तो बिजली से भी है, रोशनी मिलने वाला है नहीं। तो ये सक्रियता दोनों का मिलन है, बिजली और पंखा। बिजली है है बस, लेकिन उनके स्थिति के कारण ये सक्रिय होकर के, सक्रियता के कारण ये चल रहा, ऑटोमेटिक चल रहा है। एक मशीन, जैसे मशीन ऐसे उसकी सक्रियता, मशीन के अनुसार पंखा घूम रहा है, जो लाइट है, बिजली है, वो घूम नहीं रहा है, उसका तैयारी बनावट ही ऐसा है। बड़े बड़े मशीन है, कोई मूवमेंट कर रहा, कोई चक्का घूम रहा, कोई ऐसे हैंडल ये कर रहा, अलग अलग मूवमेंट, वो कैसे ना, उसका मैकेनिज्म ही ऐसा है। वो सक्रियता बिजली नहीं कर रहे हैं, बिजली कुछ नहीं कर रहे हैं, बिजली है, बिजली के कारण वो मशीन की सक्रियता। तो हमारे शरीर में जो इंद्रिय है, चक्षु कर्ण नासिका जीवा त्वक हस्त पद वाक पायु उपस्थ उपस्थ, ये जो हमारे इंद्रिय सकल है, ये सक्रियता का कारण क्या है? नहीं है वो चेतन सत्ता भगवत अंश जीव विनाशी चेतन अमल सहज सुख राशि, वो है भीतर, उनके अवस्थिति के कारण ये सक्रिय हो गया। तो जड़ और चेतन, प्रकृति और पुरुष दोनों मिलकर के सृष्टि रचना करके आपस में भेदभाव के कारण खेल रहे हैं।
अपरे मिथुस्तन्यं प्रकृतिं विद्धि में परम जीवभूतं महाबाहो जयदंग धार्यते जगत। ए अर्जुन, ये एक अपरा प्रकृति है जड़ रूपा दृश्यमान, जो नाम रूपात्मक बताया वह है जड़ रूपा प्रकृति। और एक परा प्रकृति है चेतन रूपा, वह परा परा प्रकृति। ये दोनों मिलकर के इस सृष्टि रचना करके खेल रहे हैं भगवान। प्रकृति विद्धि में परम, वो परा प्रकृति जो मैं मेरा चैतन्य अंश है। जीवभूतंग महाबाहो, जीव बन करके जयदंग धार्यते जगत, ये जगत को धारण करके रखा है इस चेतन सत्ता। चेतन नहीं रहने से धारण करना संभव नहीं है। ये शरीर देखो, आरंभ स्थिति परिवर्तन परिवर्तन संकुचन प्रलय क्षय अवस्था शरीर के अंदर हो रहा है, जन्म लेता है, बढ़ता है, इस परिवर्तन होता है, परिवर्तन होता है, फिर वृद्धावस्था आने से संकुचित होता है, फिर प्रलय हो जाता है। ये परिवर्तनशील आत्मा है, इसलिए ये परिवर्तनशील है ना। अगर आत्मा चला जाता है तो ये प्रकृति अपना धारण करने में असमर्थ हो, ये दो दिन में सड़ना शुरू हो जाएगा, गलना शुरू हो जाएगा। तुम दो साल पीछे आके ऐसे मान लो पड़ा है कहीं, दो साल पीछे आके देखो कि उस नहीं है, उसका कुछ हड्डी भी नहीं है, कहाँ गया? वो प्रकृति प्रकृति में लीन हो गया। अग्नि जल आकाश वायु पृथ्वी। जब तक चेतन है तब तक देखो सब ठीक है, हाँ सब ठीक है। धारण करके रखा है चेतन, हाँ, चेतन है इसलिए प्रकृति सक्रिय है। चेतन चले जाने से प्रकृति निष्क्रिया। अब प्रकृति पुरुष दोनों मिलकर के ये शरीर धर्मी बन करके संसार चक्र में खेल रहे हैं। पुरुष प्रकृतिस्थ होकर के, पुरुष ही भुंक्ते प्रकृतिजान गुणान कारणं गुण संगस्य षड्जनि जन्मसु। पुरुष ही भुंक्ते प्रकृतिजान गुणान। पुरुष जो चेतन है, भगवत अंश जीवन अविनाशी है, ये प्रकृति से मिलकर के प्रकृति कर्म करती है। कर्म करने का कारण वो मैं करता हूं ऐसे जान करके वो उसका भोक्ता बन जाता है। अहंकार के कारण तदात्मता, तदात्म हो गया, माने प्रकृति पुरुष दोनों मिलकर के एक हो गया। अब शरीर ये चेतन जड़ और चेतन दोनों मिलकर के, अब इसको जड़ कहोगे ना चेतन कहोगे, जहां हाथ लगाओ देखो वो हमको लगता है जैसे हमको ही लग रहा है ना, है ना, जहाँ थोड़ा सा चोट लगने से ओह चोट लग गया, कैसे चोट क्यों लगा तुमको, तुम आह क्यों कर रहे हो, इस चोट किसको लगा? अगर प्रश्न किया जाए जब चोट लगा तो तुमने उफ बड़ा कष्ट हुआ तुमको, अगर प्रश्न किया जाए ये कष्ट किसका हुआ, ये कष्ट किसने अनुभव किया बताओ? एक शरीर है, एक आत्मा है। शरीर है प्रकृति, आत्मा है चेतन, दोनों मिलकर के शरीर बना है। हैं? अच्छा, तो चोट लगा शरीर को, शरीर को माने प्रकृति को, प्रकृति माने जड़ रूपा प्रकृति को चोट लगा, तो कष्ट हुआ किसका? बोलो आत्मा का। है? बोलो ना, कष्ट अनुभव किसने किया?
अहंकार।
है?
अज्ञान रूपी गांठ बन करके वो फिर अहंकार पैदा हो गया उसमें।
जीवात्मा जीवात्मा
ना, माने एक तरफ है प्रकृति, एक तरफ है पुरुष, दोनों मिलकर के एक हो गया। अब चोट लगा शरीर को, प्रकृति को, तो आप कष्ट पाया किसने? आत्मा है, तो आत्मा को लगा।
आत्मा आत्मा को तो लगता नहीं।
आत्मा को लगता नहीं, आत्मा कौन? आत्मा शरीर से अतीत है, आत्मा का शरीर नहीं, और आत्मा निष्क्रिय है, है इसलिए तो कष्ट पाया किसने? शरीर आत्मा नहीं, आत्मा शरीर नहीं, लेकिन कष्ट अनुभव किया किसने? ओह, हाँ? मन तो जड़ है, मन बुद्धि अहंकार जड़ है, मन कैसे, मन को कैसे होगा?
चेतन चेतन।
हाँ? यही है खेल है, ये है नाटक है, यही है जड़ है, यहाँ पर फंसे हुए हैं हम। प्रकृति पुरुष दोनों का मिलन से इसमें पैदा हो गया अहंकार रूपी जड़ चेतन दोनों मिलकर के अहंकार पैदा हो गया। अहंकार माने जैसे मान लो लकड़ी में आग, आग लग गया तो उसमें धुआं पैदा हुआ। अब धुआं किसका है बताओ? वो अग्नि का धुआं है ना लकड़ी का धुआं है बताओ? धुआं किसका है? धुआं का स्वरूप क्या है? धुआं जो होता है ना ऊपर में जाकर के, वो तो अग्नि नहीं है, काला सा गरम सा एक निकालता है धुआं। तो धुआं का अस्तित्व ओरिजिन जो है ये लकड़ी का है ना अग्नि का है? बताओ ना।
दोनों का दोनों का।
दोनों का
दोनों का कैसे होगा? इसको पैदा कैसे हुआ?
सम्मिलित सम्मिलित रूप दोनों का।
लकड़ी का लकड़ी का।
<laughs>
लकड़ी का धुआं।
लकड़ी का धुआं, लकड़ी का धुआं होता है, ऐसे ही धुआं होता है।
दोनों दोनों अग्नि और लकड़ी, अग्नि और ये लकड़ी का दो संयोग है, धुआं होता है, दोनों मिल
तो अग्नि और लकड़ी दोनों का संयोग होने से एक नया तत्व प्रकट हो गया, वो है धुआं।
दोनों मिल।
ना अग्नि का धुआं होता है ना लकड़ी का धुआं होता है, दोनों का जब संयोग होता है धुआं पैदा होता है, है ना? ऐसा ही आत्मा जो है वो तो निष्क्रिय है, वो तो है बस चेतन सत्ता, प्रकृति शरीर है, दोनों मिलने से धुआं जैसे अहंकार है, धुआं जैसे है। आत्मा और शरीर अपरा प्रकृति परा प्रकृति दोनों को मिलन से है, चेतन सत्ता दोनों का मिलन से पैदा हो गया अहंकार रूपी जीवात्मा। कर्ता अहम इति मन्यते, है, वो अपने को कर्ता मानते हैं, कर्ता अहम, मैं करता हूं। प्रकृति क्रियमाणानि गुण कर्मणि सर्वशो अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता अहम इति मन्यते। प्रकृति कर्म करते हैं, कर्म से प्रकृति हाथ द्वारा कर्म कर रहे हैं ना। पंखा चल रहा है, पंखा चला रहा कौन है? है? कैसे बिजली चला रहा है? बिजली कुछ करता ही नहीं, वो है मात्र बस, उससे लेना देना नहीं है। पंखा कौन चला रहा है? ये घूम रहा है कैसे? बिजली के उसके भीतर कुछ उसको घुमा रहा है हाथ से, तो बिजली कैसे चला रहा है? एक मशीन चल रहा है, drilling machine, grinding machine, movement कर रहा, काम कर क्रिया हो रही है, चल रही है, बड़े बड़े मशीन है ना, कौन चला रहा है? बोलो, बिजली ना मशीन? ए देखो, बोलो नहीं तो प्रश्न है ना, बोलो ना, कौन चला रहा है वो मशीन?
मशीन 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 बाबा, बिजली के द्वारा मशीन, बिजली के
बिजली है, बिजली के कारण मशीन ऐसे बनावटी है, मैकेनिज्म ऑटोमेटिक चलता है। वो है, वो जो मशीन का बनावटी ऐसी है, वो बिजली नहीं रहने से वो निष्क्रिय। जहां बिजली नहीं है वहां अरब खरब करोड़ों रुपए का मशीन अगर वहां पड़ा रहे ना, काना कोड़ी कीमत नहीं। तुमको अगर दे दिया जाए, बोलेंगे देखो यहाँ तो बिजली है नहीं, तो मशीन को ले जाओ, तो बोले भाई भाई बोले कि क्या करेंगे, वो तो कोई काम में आएगा नहीं, है ना। बिजली होने से ही होगा नहीं, मशीन भी चाहिए। ऐसा ही दोनों मिलकर के फिर जाकर उसके अंदर जाकर के प्रकृति पुरुष मिलकर के बन गया है अहंकार रूपी चैतन्य सत्य। इसको कहते हैं जीव चैतन्य सत्ता, जीव आत्मा, जीव रूपी आत्मा। वो ये भोगायतन शरीर को अपना स्वरूप मान करके इसमें तदात्मता के कारण मैं मैं हूं, दोनों मिलकर के वो अहंकार रूपी जीवात्मा वो सोच रहे हैं ये शरीर मैं हूं, शरीर संबंधी वस्तु मेरा है, ये भ्रमित हो रहा है, यह है माया। प्रकृति क्रियमानानि गुण कर्माणि सर्वश, गुण के द्वारा कर्म संपादित तो हो रहा है। अहंकार, अहंकार के कारण वो विमूढ़ आत्मा जो है, जीवात्मा, वो भ्रमित हो गया है। वो मानने लगे जो मैं हूं, मैं कर रहा हूं। कर्ता कर्म करते हैं प्रकृति, पुरुष कर्ता बन करके वो उसका भोक्ता बन करके अपना भोक्ता समझ रहा है, भोक्ता भी नहीं है।
भोक्ता भी नहीं है, वो भोक्ता अभिमान। जैसा स्वप्न में हमने एक शरीर पैदा कर लेते हैं चिंता करके मन के द्वारा स्वप्न जगत में, उसमें शरीर को मैं सत्य आरोप कर लेता हूं सो सो करके, मैं तो सो रहा हूं, उसमें संसार भी हम कल्पना कर लेते हैं, वो काल्पनिक शरीर को भी सत्य आरोप कर लेते हैं। अब काल्पनिक शरीर के द्वारा काल्पनिक संसार को सत्य मान करके स्वप्न जगत का हम आनंद लेते हैं, सत्य मान करके। और उसमें स्वप्न जगत का जो सुख दुख हर्ष विषाद जो भी है उसको वो विकारित तो हो रहा है सोया हुआ जी, जीवात्मा। वो तो सोया हुआ है, वहां ना शरीर है ना संसार है, पूरा ही कल्पना, सिर्फ आरोप प्रत्यारोप है। ऐसा ही ये शरीर, इसमें आत्मबुद्धि करके स्वप्नवत, स्वप्न में शरीर नहीं संसार नहीं, लेकिन यहां जो है यहां ऐसे नहीं है, ये मिथ्या नहीं है, शरीर भी है संसार भी है, लेकिन इसमें मैं हूं शरीर हूं, संसार ये मेरा भोग्य पदार्थ है, ये जो अभिमान, बस यही है स्वप्नवत सुख दुख का कारण। कर्ता हम इति मन्यते, वो अपने को कर्ता मानते हैं। फिर जब भगवत कृपा से, गुरु कृपा से, महत कृपा से उसको जब वो ज्ञान मिलता है, जी देखो तुम भ्रमित हो रहे हो, जैसे सोया हुआ जीवात्मा एक भय का स्वप्न दिख रहा है, गो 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 भूत दिख रहा है, भूत दिख रहा है, हैं? अरे भूत है नहीं, शरीर भी है नहीं, कुछ नहीं है नहीं है, ले गो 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 कर, क्यों कर रहा? वो सत्य आरोप करने के कारण, वो शरीर को सत्य मान लिया और जो भी स्वप्न जात पदार्थ है उसको सत्य मान लिया। लेकिन स्वप्न मिथ्या होने से भी क्या होता है, उसको भोगना पड़ेगा। कब तक? जब तक वो सोता रहता है। मिथ्या है लेकिन जब तक वो सोया रहेगा उसको भोगना पड़ेगा। सुख हो दुख हो, रोता है, रोता है, खूब रोता है, भय पाता है, आनंद पाता है, आनंद का विकार शरीर में होता है। स्वप्न में अन, स्वप्न में विषय संपर्क में जाता है, उसका क्रिया हो रही है सोया हुआ शरीर के ऊपर। ऐसा ही ये शरीर में आत्मबुद्धि करके इस शरीर के माध्यम से जो भी भोग होता है, हम सोए हुए हैं, ऐसे आत्मा है हम, वो हम विकारित तो हो रहे हैं। हाय हाय ये क्या हुआ, शुभ अशुभ जो भी होता है परिस्थिति, सब वो अपना परिस्थिति परिवर्तन का कारण मानता है, मान करके वो दुखी होता है, सुखी होता है, सब मिथ्या। तो जब तक वो सोया हुआ व्यक्ति को जगह नहीं दिया जाता है तब तक स्वप्न जगत का जो सुख दुख जो भी भोग है उसको भोगना पड़ेगा। है मिथ्या, कोई आके जगह दे, क्या गो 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 क्यों कर रहे उठ उठ उठ, उठ, उठ। अरे अरे बाबा ये तो सब झूठा हम तो स्वप्न देख रहे थे, अरे ये बड़ा भयंकर स्वप्न देखा, अरे बड़ा भयंकर। ये ऐसे भी स्वप्नवत शरीर को आत्मबुद्धि करने का कारण स्वप्नवत हम ये सुखी दुखी हर्ष विषाद मान अपमान शीत उष्ण ये सब अवस्था जो है ये एक कल्पना मान्यता मात्र, बस ये है बंधन, ये है संसार। तो गुरु आके जगा देते हैं, अरे तो गो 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 क्यों कर रहा, रो रहा है, हंस रहा है, खेल रहा है, कूद रहा है, अच्छा लगता है संसार। अरे तू कहाँ भाग रहा है, देख तू अलग है इससे, तू स्वप्न देख रहा है। संसार सपन मानो विषय विपत्ति जानो नरोत्तम भजनेर मूल। नरोत्तम ठाकुर संसार को स्वप्न जैसे मानना, स्वप्न बात अलीक है, ये सत्य नहीं है, लेकिन उस सत्य मान करके विकारित हो रहे हैं। और ये प्रकृति जात विकार, ये आत्मजात विकार नहीं है। काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर हिंसा खेद लोभ लालसा मोह तंद्रा भ्रम रुक्ष परिश्रम असत्य क्रोध आकांक्षा शंका विश्व विभ्रम उल्लंघन काम वैषम्य लोलता मत मत्सर, ये सब प्रकृति जात गुण है, आत्मा से इसका कोई संबंध नहीं है। ये माया से विकारित तो होने का कारण, ये प्रकृति गुण से ही वो तदात्म होने का कारण ये सब विकार पैदा हो गया उसके भीतर, ये उससे एक भी संबंध नहीं, अलग है। तो गुरुदेव जाकर के उसको जगा देते, अरे तो कहाँ फंसा है बाबा, हम बहुत दुखी हैं, संसार में अशांति है, ये कला है, ऐसा हुआ तो ऐसा हुआ, बाबा हमको कृपा कीजिए, कृपा कीजिए। बाबा अरे पागल कहीं के, तू तो भ्रमित हो रहा है, जाग जा, तू शरीर नहीं है, शरीर संबंधी वस्तु तेरा नहीं है, तेरे तो राधा रानी से ही तेरे नित्य संबंध है, था है रहेगा, संसार से संबंध था नहीं, है नहीं, होगा नहीं, होता नहीं, ये शरीर से संबंध तेरा था नहीं, है नहीं, होगा नहीं, होता नहीं। और ठाकुर जी से संबंध पहले था, अभी है, पीछे रहेगा, तो मानो ना मानो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। मान लो हम मानते हैं ना, हम भगवान भगवान नहीं मानते, हम राधा रानी राधा रानी नहीं मानते हैं, भाई इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसमें हमारे जो संबंध है राधा रानी से, ठाकुर जी से हमारे जो नित्य संबंध है, इसका कोई फर्क नहीं पड़ता है, इतना भी कमी नहीं आएगी जो हमारे इस संबंध में थोड़ा सा अलग हो जाएंगे, राधा रानी हमको अलग कर देंगे, बात ऐसा नहीं है। तो क्या बात है? बात है जो मानते हैं जो राधा रानी से हमारा नित्य संबंध था है रहेगा, संसार से हमारा संबंध था नहीं, है नहीं, होगा नहीं, होता नहीं, वो संसार बंधन से मुक्त होकर वो प्रेम सान्निध्य प्राप्त करके राधा रानी के चरण सेवा, नित्य सेवा, निकुंज सेवा प्राप्त करके धन्याति धन्य हो जाते हैं। और जो मानते नहीं वो संसार ये तदात्म होकर बंधन दशा प्राप्त होकर संसार चक्र में जाता है। बस इतना ही फर्क है।
लेकिन संबंध वही एक बद्ध जीवात्मा में जैसे हैं हम में भी वैसे ही, संबंध में कोई फर्क नहीं है। ममैवांश जीवलोक जीवभूत सनातन मन षष्ठान इंद्रियाणि प्रकृति स्थानी कर्षति। ममैवांश मेरा अंश जीव है, सनातन अंश, सनातन माने नित्य, पहले था अभी है पीछे रहेगा, उसको कहते सनातन। ममैवांश जीवलोक जीवभूत, जीवभूत माने जीव बन गया है, वो जीव नहीं, वो आत्मा चेतन मेरे अंश है, हम भी जैसे हैं हमारे ही अंश है। मन षष्ठान इंद्रियाणि प्रकृति स्थाने कर्षति। मन षष्ठ इंद्रिय माने चक्षु कर्ण नासिका जिह्वा तक और मन है, इसके द्वारा प्रकृति में आकर्षित होकर के आहा इसमें कितना सुख है, उह बड़ा आनंद है, अरे बाबा दुनिया का रंग तमाशा देख करके इतना आकर्षित हो जाता है, हो करके संसार चक्र में फंस जाता है और इसको स्वीकार कर लेता है, शरीर को स्वीकार करता है, स्वीकार करके शरीर के द्वारा ये सांसारिक जागतिक पदार्थों को भोगता है, भोक्ता बन करके वो बंधन दशा प्राप्त होकर संसार चक्र में जाता है। ये होता है। ये मान्यता हटा दो। भजन करना चाहते हो तो पहले मन से, तन से नहीं, मन से हटाओ जी इससे हमारा संबंध था नहीं, है नहीं, होगा नहीं, होता नहीं। सिर्फ करना क्या है ना, इसे दिखावा, संसार में रह करके जो कर रहे कर रहे हैं। जैसे पैसा वाला का घर में नौकर काम करता है, वो काम करते हैं, ख्वाब साफ करते हैं, जी जान दे करके मालिक को प्रसन्नता के लिए कर्म करता है, लेकिन जानता है ये घर हमारा नहीं, यहाँ का कोई हमारा नहीं, हम तो पैसा लेंगे, अप, अपना घर जाएंगे, छुट्टी आ जाएगी तो फिर हम जाएंगे घर, जय राधे बोल करके चलेंगे। और मन तो दिन गिनता है कब छुट्टी होगी, तनख्वाह लेंगे, घर जाएंगे। संसार में भी ऐसा रहो जी, हमको कुछ लेना देना नहीं है, हम तो घर जाएंगे, हमारा घर राधा रानी के चरण में हमारा स्थान है, हम तो उनके सहचरी हैं। तो ऐसे जान करके मन को रखो वहाँ, तन को रखो संसार में। खबरदार घर छोड़ने का चेष्टा नहीं करना, घर छोड़ने से कुछ नहीं होता है। मन रूपी हमारा वासना रूपी घर, उसको छोड़ो, संकल्प जो करते हो वो छोड़ो, छोड़ करके मन में चिंतन करते रहो, मैं शरीर नहीं, शरीर संबंधी वस्तु मेरा नहीं, मैं राधा रानी के हूँ, मैं राधा रानी के सहचरी हूँ, मेरे तो राधा रानी के कुंज सेवा प्राप्ति ही हमारे जीवन का उद्देश्य। जान करके मन में जुगल स्वरूप का चिंतन करो, उनकी सेवा चिंतन करो और शरीर के द्वारा नौकरी करो। संसार नौकरी क्यों करी, गरज पड़ी तो यूं करी। <laughs> करना है, जब तक शरीर है तब तक कर्म है, कर्म करना पड़ेगा, लेकिन कर्म हमारा जीवन का उद्देश्य नहीं है, ये हमारा करना है बस। ऐसे जान करके फिर जाके तुम वो तुम्हारे भावना, तुम्हारे वो विचार धीरे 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 तुमको ये संसार बंधन से मुक्त करा करके ये जड़ चेतन ग्रंथि एक समय जाके खुल जाएगा, फिर जाके तुम स्वरूप प्राप्त करके राधा रानी के चरण सेवा प्राप्त करने का अधिकारी बन जाओगे। राधा रानी तुमको फिर अपना निकुंज सेवा दे करके कृतकृत्य करेंगे। बोलो
ठीक है, ठीक है।
हम्म? ना किसी कोई प्रश्न है तो बोलो, कोई संशय है तो बोलो।
अच्छा, एक एक थोड़ा सा अहंकार स्वप्न में भी था और जागृत भी अहंकार ही।
जागृत स्वप्न सुषुप्ति तीनों अवस्था में अहंकार है। जागृति स्वप्न सुषुप्ति तीनों समाप्त हो जाएगा अहंकार समाप्त होने से। अहंकार का दो वृत्ति है, बोला ना, एक चित्त वृत्ति एक जड़ वृत्ति। अहंकार ही तो खेल है, अहंकार का खेल है, साधना भी अहंकार का है। हमारा साधन करना है, ये भावना किसका है? अहंकार का चित्त वृत्ति। एक जड़ वृत्ति माने संसार के प्रति आकर्षित होकर के संसार वस्तु भोग्य वस्तु प्राप्ति के लिए जो चेष्टा, आग्रह, लालसा, यह है अहंकार का जड़ वृत्ति। और चित्त वृत्ति है हमको भजन करना है, हमको संसार से मुक्त होकर राधा रानी को प्रेम प्राप्ति करनी है, इसके लिए हमको काय मन वचन से भगवत उपासना करनी है। इसको कहते हैं अहंकार का चित्त वृत्ति। अहंकार जब चित्त वृत्ति के ओर चलता है तो जाकर के उसका मुक्ति का कारण होता है। अहंकार जब जड़ वृत्ति में शामिल हो जाता है, जड़ वृत्ति मन मैं शरीर हूँ, स्त्री पुत्र कुटुंब परिवार धन जन वित्त वैभव, ये है, ये हमारे भोग्य पदार्थ, ये सत्य है, भगवान भगवान उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। यह है जड़ वृत्ति। जड़ वृत्ति से वो फंस जाता है, आवरित हो जाता है और उसका आवरण और कड़क हो जाता है। धीरे धीरे फिर मृत्यु के बाद वो चौरासी लाख जोनि में फिर भ्रमण करता रहता है। चलो आगे चलते, यह है खेल है। तो अहंकार का खेल है, है ना। अहंकार की वृत्ति को परिवर्तन करना है, क्रिया नहीं, भावना। क्रिया तो भावना में प्रवेश करने का साधन है। हम पूजा पाठ इंद्रियों के द्वारा जो भी करते हैं, इसका उद्देश्य क्या है? नहीं, हमारा भावना जो है वो भगवत मुखी होनी चाहिए, एकदम दृढ़ निश्चय, जो पलक के लिए छूटे नहीं, भगवत चरण से, भगवत चिंतन से, भगवत नाम से पलक के लिए भी हमारे डिटैचमेंट नहीं होना चाहिए, अलग नहीं होना चाहिए।
स्वप्न में भगवत चिंतन भी होता है भगवान का, वो क्या जड़,
खूब होता है। जब ये चिंतन जब चिंतन जब बढ़ता जाता है, धीरे धीरे अभिनिवेश बढ़ता जाता है, तो स्वप्न में भी वही वही देखते हैं वो।
तो क्या वो जड़ अहंकार देखता है या चिद अहंकार देखता है?
चिदअहंकार के ही आभासित होता है वो स्वप्न में। स्वप्न में कभी भगवान दर्शन करते हैं, संत महात्मा दर्शन करते हैं, बहुत कुछ। ऐसे थोड़ी है स्वप्न में भी तुमको वो है स्वप्न, लेकिन वो मंगलकारी, कल्याणकारी है ना। और भौतिक पदार्थ देखना, अपना भोग्य पदार्थ उसके साथ सक्रियता ऐसा भी दिखता है, तो यह है बंधन का कारण। यह है माने जड़ीय अहंकार की जो जड़ वृत्ति है उसका ही प्रकाश। और स्वप्न में जब ठाकुर जी देखते हैं बा कोई कुछ विशेष कुछ प्रकाश देखते देख रहे थे, देखने में आता है, तो यह है चित्त वृत्ति का प्रकाश। स्वप्न में भी चित्त वृत्ति का प्रकाश होता है,
जड़ और चिद दोनों समसामयिक चल चलते हैं।
चलता रहता है। उसका परसेंटेज, उसका परसेंटेज मतलब जड़ अभिनिवेश संसार के तरफ, संसारी लोगों के साथ मिलना जुलना, उठना बैठना, खाना पीना, ज़्यादा व्यवहारिक संपर्क, भजन विषय से दूर रहना, साधु संग सत्संग से दूर रहना, संसार में ही ज़्यादा रहने का हर समय रहते हैं, और मनोवृत्ति भी हमारे ऐसे ही है। तो ये धीरे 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 तुम्हारे जो चित्त वृत्ति, चिद अभिनिवेश, चिद अहंकार को ढाक देती है, और जड़ीय अहंकार जो है ये बढ़ जाता है, ये पुष्ट होता है, ये पुष्ट होता है। और जब साधु संग, सत्संग, एकांतवास, ऐसे तीर्थादिवास इत्यादि भगवत अभिनिवेश के लिए, भगवत चेष्टा करने के लिए प्रयत्न करते हैं, तो धीरे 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 ये जड़ीय अभिनिवेश जो है, जड़ अहंकार ये धीरे धीरे नष्ट होता जाता है, चिद अहंकार बढ़ता जाता है। ये क्रिया है, बढ़ता है घटता है। जितना साधु संग सत्संग में रहता है, नाम जप ध्यान धारणा उपासना करते हैं, एकांतवास, शुद्ध आहार, शुद्ध विहार, बहिर्मुख लोगों बहिर्मुख लोगों से दूर रहने का चेष्टा इत्यादि प्रक्रिया के द्वारा धीरे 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 चिद अहंकार बढ़ता है। चिद अहंकार जब ज़्यादा बढ़ जाता है, मान लो ये परसेंटेज इसका बढ़ जाता है, मान लो अस्सी परसेंट हो गया चिद अहंकार, तो जड़ी अहंकार वो रहता है वो कितना ट्वेंटी परसेंट उसका ताकत, माने वो क्रियाशील नहीं, निष्क्रिय रहता है। कभी कभी उस मन में प्रभाव प्रभावित करने का चेष्टा करता है, लेकिन वो चिद अहंकार जो प्रबल होने का कारण इसको दबा देता है।
और विषय लोगों का संग से जड़ी अहंकार बढ़ जाता है, चिद अहंकार दब जाता है। तो चिद अहंकार कभी कभी ना थोड़ा जाएंगे वृंदावन जाएंगे ना गुरु जी के पास जाएंगे, थोड़ा भजन करेंगे, हाँ ठीक है अभी तो ऐसा नहीं, अभी ऐसा पीछे जाएंगे, माने वो जड़ी अहंकार ना इसको दबा देता है, आगे बढ़ने नहीं देता है। ये है मामला। और जब दोनों बराबर होते तो बड़ा भयंकर अवस्था होता, तब टक्कर लगता है, तब लड़ाई शुरू हो जाता है, तब लड़ाई शुरू हो जाता है। जय जय श्री राधे।